नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं biharwala Rjv यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेलवे Group D का वैकेंसी 2023 में जो आने वाला है उससे रिलेटेड बात करेंगे। तो चैनल पे नए हैं तो पहले चैनल को आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लें। इस पे जो है आपको अप्रेंटिस रेलवे गवर्नमेंट जॉब से जुड़ा हुआ जितना भी वैकेंसी से जुड़ा हुआ खबर है वो आपको देखने को मिलेगा। तो चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखिएगा, तभी आपको वीडियो मिलते रहेगा। बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर सपोर्ट करिएगा। वीडियो देख लेते हैं लेकिन आप लोग सब्सक्राइब किए बिना चले जाते हैं, तो आप लोग से विनती है, आप लोग के लिए ही मेहनत करते हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, आप आगे बढ़ते हैं और वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। दोस्तों, आप देखिए, बात यह है कि बहुत सारे साथी लोग का कहना है, जितने भी रेल अप्रेंटिस साथी हैं, बहुत सारे साथी लोग का कहना है कोई वैकेंसी वगैरह नहीं आने वाला है। तो दोस्तों, आपको बता दें 2023 में वैकेंसी तो आएगा ही, रेलवे में बहुत सारा वैकेंसी आने वाला है। लेकिन सबसे पहले आपको बता दें कि आपको बार-बार हम बता रहे हैं कि लोको पायलट और टेक्नीशियन का वैकेंसी सबसे पहले आएगा। लेकिन बात यहाँ पे हम Group D की कर रहे हैं, तो Group D का वैकेंसी जो है 2023 में आएगा, बशर्ते 2023 के मिड मंथ में आएगा, यानी कि साल का जो आप जान लीजिए कि मई जून या जून जुलाई के आसपास आपका जो है वैकेंसी आएगा। और आप अगर आप तैयारी जारी नहीं रखते हैं, जितने भी रेल अप्रेंटिस साथी को हम बोल रहे हैं या जनरल जो भी साथी हैं जो अप्रेंटिस नहीं भी किए हैं उनके लिए, अगर आप अपना तैयारी नहीं रखिएगा तो होगा क्या, वैकेंसी तो आ जाएगा, उसके बाद आप अपना तैयारी नहीं रखिएगा तो आप वहाँ भी चूक जाइएगा। दोस्तों, हम जो है वीडियो एक दिए थे आपको ग्रुप सी में जो डिमांड मतलब मांग को लेके, तो उसके लिए और भी वीडियो हम देंगे, लेकिन आप सबको एक साथ आना पड़ेगा। तो इस पर हम सेपरेट और भी दूसरे वीडियो में हम बात करेंगे। लेकिन अभी आपको हम बताते हैं कि जो वैकेंसी है उसको लेके माननीय शिवगोपाल मिश्रा जी बार बार बोल रहे हैं कि मई से जून तक में जो है, जुलाई तक में जो है वैकेंसी Group D का आएगा। आप जिन लोगों का सिलेक्शन इस Group D में, यानी कि रेलवे Group D का जो इस वैकेंसी है 1 लाख वाला, उसमें नहीं हो पाया है, तो वो नेक्स्ट वैकेंसी जो आने वाली है जून जुलाई के आसपास, उसमें हम, उसमें आप अपना तैयारी जारी रखें, अपना पढ़ाई जारी रखें और उसमें सिलेक्शन लें। हम आपको बहुत सारे वीडियो में भी बोले हैं कि जो वैकेंसी है Group D का जब भी आएगा तो 60 से 70 हज़ार के आसपास आएगा, उतना तो वैकेंसी नहीं आएगा, यानी 1 लाख के आसपास तो इस बार वैकेंसी नहीं आने वाला है, इतना जान लीजिए। लेकिन 2023 में आपको बता दें 60 से 70 हज़ार के आसपास हम बोले थे, और बहुत सारे वीडियो में माननीय शिवगोपाल मिश्रा जी भी ये बोल रहे हैं कि इंतजाम जो है फिर से जो है वैकेंसी आएगा। और एक वीडियो में ये भी बोले कि 80 हज़ार के आसपास जो है जून जुलाई के आसपास जो है वैकेंसी Group D में आ सकता है। तो ये आप जान लीजिए, अगर तैयारी नहीं रखिएगा तो आपका लापरवाही होगा, फिर आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। और आप जान रहे हैं कि इस समय में सरकारी नौकरी पाना कितना इंपॉर्टेंट हो गया है, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। अभी वीडियो के साथ बने रहें, आपको दिखाते हैं।
अभी अप्रैल के महीने में छियासी हजार पोस्टें फिर निकलने वाली है। उन्होंने फार्म नहीं भरे, जो 2018 वाले हैं जिनके रिजल्ट नहीं निकले थे कोविड की वजह से, जिनके पास एनसीवीटी की मार्कशीट नहीं थी, अभी सबको मिल गई है। अभी 20 परसेंट एट्टी सिक्स थाउजेंड का फिर आपको मौका मिलने जा रहा है। थोड़ी सी पढ़ाई कर लीजिए। S C S T OBC तीस नंबर लाना है, जनरल को चालीस नंबर लाना है। इतने नंबर नहीं ला पाओगे तो फिर तो हम लोगों की बड़ी बदनामी है। लोग कहेंगे गैर पढ़े लिखे।
तो दोस्तों आप देखे होंगे कि इस वीडियो में आप सुन सकते हैं कि शिवगोपाल मिश्रा जी जो हैं एआईआरएफ के जो रेलवे यूनियन के जो हेड हैं, महामंत्री हैं शिवगोपाल मिश्रा जी, उन्होंने क्या बोला है। दोस्तों वो बार बार बोल रहे हैं कि जो वैकेंसी है Group D का फिर से आएगा। जो जैसे कि बात आप लोग को बता दें कि जितने भी एरा के लीडर हैं या सभी के द्वारा क्या मांग रखा गया था, आपको पता है कि कम से कम नंबर में जितने भी अप्रेंटिस साथी हैं उनका सिलेक्शन हो जाना चाहिए। तो उस पर ये बात रखे थे शिवगोपाल मिश्रा जी का यही कहना था कि ये नहीं हो पाएगा, ये चीज़ नहीं हो पाएगा। जो 30 नंबर और 40 नंबर का जो बैरियर है, 30 और 40 नंबर दोनों मिला के जोड़ के लाना है, तो ये चीज़ ही है। अगर कोई इस इतना नहीं ला पाया है 30 या 40 नंबर, जैसे O B C S T का 30 नंबर और 40 नंबर जनरल का, तो दोनों मिला के N C B T, N C B T और आपका यू ये क्या बोलते हैं एन सी बी टी और अप्रेंटिस, ये, ये सी बी टी दोनों मिला के अगर नहीं जोड़ के नहीं ला पाए 30 या 40 नंबर तो उनका नहीं हो पाएगा। इसी वजह से उनका ये कहना था कि अब जो है नेक्स्ट वैकेंसी Group D का आएगा वैकेंसी बहुत ज़्यादा मात्रा में, और वो भी छियासी हज़ार के आसपास ये बोल रहे हैं इसमें कि वैकेंसी आएगा, वो भी जून जुलाई के मंथ के आसपास आएगा 2023 में। तो आप अपना तैयारी जारी रखें, अगर थोड़ा सा भी नहीं पढ़िएगा तो फिर नौकरी आपका कैसे होगा। तो ये बार बार बोल रहे हैं कि जितने भी बच्चे छूट गए हैं, जिनका एनसीबीटी का नहीं आया था, सर्टिफिकेट नहीं आया था या फिर पास नहीं हुए थे, जो रेलवे Group D का जो वैकेंसी है 1 लाख वाला, उसमें आप नहीं भर पाएँ, या जिनको मॉडिफिकेशन लिंक भी नहीं मिला, जैसे मॉडिफिकेशन लिंक भी जिनको नहीं मिल पाया, उन सभी को इस वैकेंसी में मौका मिलेगा। दोस्तों आपको हम बता दें कि ये छियासी हज़ार वाला जो बात बोले हैं, बोल रहे हैं ये संभावता है कि वैकेंसी आएगा, और ये बार बार बोल रहे हैं। हम और भी आपको वीडियो दिखाए थे जिसमें कि जो हमारे माननीय शिवगोपाल मिश्रा जी का कहना था कि वैकेंसी हम जल्द आएगा, आप लेकिन तैयारी जारी रखें। अगर तैयारी जारी नहीं रखते हैं तो बाद में आपको ही पछताना पड़ेगा, इसीलिए बोल रहे हैं। और दोस्तों जो हम ग्रुप सी पोस्ट पे जो डिमांड कर लेके हम बात रखें, उसके लिए आप सबको आगे आना होगा, कैंपेन चलाना होगा, ट्विटर कैंपेन, उसके लिए हम और भी वीडियो जारी करेंगे। तो चैनल को सपोर्ट करते रहें। और वैकेंसी जो है Group D का भी वैकेंसी 2023 में आने वाला है, आपको बता दें, हम बार बार पहले से ही बोल रहे हैं कि 60 से 70 हज़ार वैकेंसी आने वाला है। तो अगर आप तैयारी नहीं रखिएगा तो आप पछताइएगा, क्योंकि नौकरी जल्दी मिलता नहीं है, और खासकर रेलवे में तो आप बहुत कंपटीशन है, आप तैयारी रखें। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बिना सब्सक्राइब किए नहीं जाएं। अब वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, शेयर करें, लोगों तक पहुंचे और आपके सपोर्ट के लिए खड़ा हो। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।